नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका साथी कपिल तिवारी आज आपके सामने 2 सितंबर 2023 India Current Affairs का सेशन लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। इस सेशन में अपने जितने भी India Current Affairs से संबंधित प्रश्न बने उन पर चर्चा करेंगे। साथ ही इसमें एक या दो क्वेश्चन है साथियों जो वर्ल्ड करंट अफेयर्स के भी ऐड किए जाते हैं, क्योंकि आगामी आर एस प्री 2023 की परीक्षा में है जो वर्ल्ड करंट अफेयर्स में अगर कोई चीज़ महत्वपूर्ण है तो उससे प्रश्न पूछा जा सकता है। इसलिए मेरे द्वारा इसमें जो दो या तीन प्रश्न होते हैं जो इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड करंट अफेयर्स के भी ऐड किए जाते हैं। हम अपने दस परसेंट या ग्यारह परसेंट होते हैं इस सेशन में, और मेरा प्रयास रहता है कि आपको यह सेशन दस या नौ मिनट के अंदर उपलब्ध करवाया जाए, जिससे आपका समय बचे और आप अन्य सब्जेक्टों को भी अच्छी तरीके से समय दे पाएँ। शुरुआत करते हैं 2 सितंबर 2023 India Current Affairs के पहले क्वेश्चन से। साथियों, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, देश के प्रथम हॉकी म्यूजियम का उद्घाटन है जो किस राज्य में किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में यह प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है। देश के प्रथम हॉकी म्यूजियम का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो आपका आंसर होगा उत्तर प्रदेश में किया गया। उत्तर प्रदेश में किसने किया ये भी आपको पता होना चाहिए। तो उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी ने इसका उद्घाटन है किया। कब किया? तो उनतीस अगस्त को किया। प्रदेश में कहां पे? झांसी में किया। अब इससे तीन या चार क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट बन रहे हैं, इसी प्रश्न को अगर घुमा के दे तो तीन या चार प्रश्न एग्जामिनर बना सकता है। आपसे पूछेगा कि प्रथम हॉकी म्यूजियम का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? उत्तर प्रदेश में। अब आपसे पूछ ले उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर किया गया, तो आपका आंसर होना चाहिए झांसी में किया गया। कब किया गया? उनतीस अगस्त दो हजार तेईस को किया गया। किसने किया? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने किया। तो अब आप कहोगे सर झांसी में किया गया, तो झांसी से मेजर ध्यानचंद है उनका क्या संबंध था? ये जो हॉकी म्यूजियम बना है ये मेजर ध्यानचंद के नाम पर रहेगा। जो झांसी है वहां मेजर ध्यानचंद जी थे, उनकी कर्म भूमि मानी जाती है, कर्म भूमि मानी जाती है। झांसी को मेजर ध्यानचंद की कर्म भूमि मानी जाती है। इनका जन्म तो साथियों प्रयागराज में हुआ था। इनका जन्म कहाँ हुआ था? प्रयागराज में हुआ था। इनका जन्म प्रयागराज में हुआ था, लेकिन इनकी जो कर्म भूमि है वो झांसी को माना जाता है, इसलिए झांसी में इनके नाम से यह म्यूजियम है जो बनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जा सकता है। और इससे जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य मैंने शेयर किए, इनकी मेजर ध्यानचंद थे, इनका जन्म तो प्रयागराज में हुआ था उनतीस अगस्त उन्नीस सौ पाँच को, लेकिन इनकी जो कर्म भूमि है वो झांसी को माना जाता है, इसलिए ये हॉकी म्यूजियम है वो झांसी में बनाया गया। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर अपने बात करेंगे। हाल ही में एनसीईआरटी ने किस कक्षा के पाठ्यक्रम में राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर नया अध्याय शामिल किया है? कक्षा सात। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा। एनसीईआरटी ने किस कक्षा के पाठ्यक्रम में राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर नया अध्याय शामिल किया है? तो कक्षा सात से किया है। इसका नाम क्या रहेगा? हमारे बहादुर सैनिकों को श्रद्धांजलि। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों। एनसीईआरटी ने जो कक्षा सात के पाठ्यक्रम में राष्ट्रीय युद्ध स्मारक के लिए नया अध्याय शामिल किया है, हमारे बहादुर सैनिकों को श्रद्धांजलि है जो इसको शामिल किया गया है। कौन सी कक्षा से आपसे पूछे तो कक्षा सात से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर अपने बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ये प्रश्न आपसे पूछा गया है। रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है, ये चुना गया है? तो आंसर होना चाहिए जया वर्मा सिन्हा को चुना गया है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अब आप कहोगे सर इंपॉर्टेंट कैसे है? क्योंकि ये प्रथम महिला अध्यक्ष बनी है साथियों। ये इंपॉर्टेंट है, ये प्रथम महिला अध्यक्ष है जो बनी है, प्रथम महिला अध्यक्ष के रूप में पहली बार है जो चुना गया है किसी को, तो उनका नाम आपसे पूछे जया वर्मा सिन्हा को। इसमें ये किसका स्थान लेगी? ये अनिल कुमार लोहाटी का स्थान लेगी। ये प्रथम महिला अध्यक्ष है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर अपने बात करेंगे। हाल ही में डेनियल मैकोहे प्रथम ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनी है, इनका संबंध किस देश से है? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में डेनियल मैकोहे प्रथम ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनी है, इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध होगा कनाडा से है। ये कनाडा की महिला टीम में खेलेगी। जो भी आईसीआईसी के नियम थे आईसीसी के, उनको उन्होंने पूरा कर लिया है। अब वो ये कनाडा की महिला टीम में खेलेगी। नाम याद रखना डेनियल मैकोहे जो प्रथम ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनी है। इंपॉर्टेंट है, प्रथम चीज है तो पूछी जा सकता है आपसे ये क्वेश्चन। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया? रवि कन्नन को चुना गया। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में 100% छपने लायक क्वेश्चन रहेगा। लगा लो स्टार, लिख लो, छपेगा। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि हाल ही में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया है? तो आंसर होगा रवि कन्नन को चुना गया है। अब ये रवि कन्नन कौन है? ये कैंसर रोग विशेषज्ञ हैं, ये भारतीय डॉक्टर हैं। ये 2007 से असम के कछार अस्पताल और अनुसंधान के निदेशक हैं। ये कैंसर रोग विशेषज्ञ डॉक्टर हैं। ये 2007 से असम के कछार अस्पताल और अनुसंधान के निदेशक हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साथियों, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में जहां जहां India Current Affairs पूछा जाता है इंपॉर्टेंट रहेगा। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार इसे एशिया का नोबल माना जाता है, इतना बड़ा पुरस्कार है तो आपको ही पता है कि यहाँ से प्रश्न बन सकता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में चर्चा में रही कपाला मंत्री स्तरीय घोषणा का संबंध किससे है? ये प्रश्न पूछा गया कि हाल ही में चर्चा में रही कपाला मंत्री स्तरीय घोषणा का संबंध किससे है? तो ये युगांडा से है। इसमें क्या रहेगा कि जलवायु परिवर्तन का प्रवासन पर क्या प्रभाव पड़ता है उसका अध्ययन किया जाएगा। इसमें अभी सितंबर में सम्मेलन होगा, इसमें 48 अफ्रीकी देश इस पर अपने हस्ताक्षर करेंगे। आपसे पूछेगा कपाला क्या है, तो इसमें यही होगा कि यह जलवायु परिवर्तन पर प्रवासन पर इसका पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। जो सम्मेलन होगा इसमें 48 जो अफ्रीकी देश हैं वो इस पर हस्ताक्षर करेंगे। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में दक्षिणी कोरिया ने किस देश के साथ संयुक्त वायुसेना अभ्यास किया? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा। आपसे पूछा गया है कि हाल ही में दक्षिणी कोरिया ने किस देश के साथ संयुक्त वायु सेना अभ्यास किया, तो आंसर रहेगा अमेरिका। आपसे प्रश्न पूछा गया कि हाल ही में दक्षिणी कोरिया ने किस देश के साथ संयुक्त वायु सेना अभ्यास किया? अमेरिका इसका आंसर रहेगा। यह वार्षिक युद्ध सैन्य अभ्यास है, यानी ये साल में होता है, इसलिए वार्षिक युद्ध सैन्य अभ्यास है। इसके साथ क्या है, दक्षिणी कोरिया के साथ मिलकर उत्तरी कोरिया को ये दिखाने का शक्ति प्रदर्शन मान सकते हैं कि उत्तरी कोरिया के खिलाफ है यह किया गया है। किसके खिलाफ किया गया है? उत्तरी कोरिया के खिलाफ, यानी उत्तरी कोरिया को दिखाने के लिए कि हम इतने ज्यादा पावरफुल हैं। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2023 का खिताब किसने जीता? आपसे पूछा है कि हाल ही में एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2023 का खिताब किसे मिला? मनोज बुबना को मिला है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है कि हाल ही में एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2023 का खिताब किसे मिला? मनोज बुबना को मिला। ये एन सेवन नाइट्रोजन प्लेटफॉर्म के सीईओ है, ये भी आपको पता होना चाहिए। पूछिए ये कौन है, तो ये एन सेवन नाइट्रोजन प्लेटफॉर्म के सीईओ हैं मनोज बुबना। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में फीफा ने किस देश के फुटबॉल महासंघ पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया है? तो ये आंसर रहेगा श्रीलंका। साथियों, हाल ही में फीफा ने किस देश के फुटबॉल महासंघ पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया? तो आपका आंसर होना चाहिए श्रीलंका पर। उस पर प्रतिबंध है जो जनवरी 2023 में लगाया था, जनवरी 2023 में इस पर प्रतिबंध लगाया था कि उसमें आपसी जो महासंघ था उसमें जो सरकारी थे उसमें ऑफिसर उनका है हस्तक्षेप ज्यादा बढ़ गया था, जिसके चलते है जो फीफा ने जनवरी 2023 में जो श्रीलंका का फुटबॉल संघ था उस पर प्रतिबंध लगा दिया है और अब इसे हटा दिया गया है। आगे बढ़ेंगे, अगले प्रश्न पर बात करेंगे। खुफिया जानकारी जुटाने के लिए किसने एआई आधारित ओरोन विमान लॉन्च किया है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा कि हाल ही में खुफिया जानकारी जुटाने के लिए किसने एआई आधारित ओरोन विमान है जो लॉन्च किया है, तो इजराइल ने लॉन्च किया है। ये विश्व का प्रथम विमान होगा, इसलिए साथियों इंपॉर्टेंट रहेगा।
क्या प्रश्न है कि खुफिया जानकारी जुटाने के लिए आपसे ऐसे प्रश्न पूछेगा, खुफिया जानकारी जुटाने के लिए किस देश ने ए वन आधारित ओरोन विमान है जो लॉन्च किया? तो आपका आंसर होना चाहिए इजराइल ने। आगे प्रश्न है, इस पर अपने चर्चा करेंगे। ग्लोबल इंडिया एआई 2023 सम्मेलन की मेजबानी है जो कौन सा देश करेगा? तो भारत है इसकी मेजबानी करेगा। यह प्रथम संस्करण होगा। इसका आयोजन इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी के द्वारा किया जाएगा। आपसे पूछे कि India AI global global India AI 2023 की सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? तो आंसर होगा भारत करेगा। ये इसका प्रथम प्रथम संस्करण होगा। इसका आयोजन इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा किया जाएगा। तो साथियों, इस सेशन में जो India Current Affairs का था, मैंने आपके साथ 11 क्वेश्चन शेयर किए, साथ ही उससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य थे उन पर भी अपने बात की। अगर कोई पर्सन इंपॉर्टेंट था तो क्यों इंपॉर्टेंट था उस पर भी चर्चा की। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। टेलीग्राम पर जुड़िए, वहां पर आपको पीडीएफ मिलेगी मंथली, वीकली और जो भी करंट अफेयर्स के मुद्दे होते हैं उनकी पीडीएफ वहां पर शेयर की जाती है। तो Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।